दूस्तो भारत में औरत को लख्षमी का रूप माना चाता है लेकिन कभी-कभी वक्त की इतनी बुरी माल पड़ती है कि ये लख्षमी भी डरदर की ठोकरे खाने के लिए मजबूर हो जाती है दरदर भटकने और भीक मांगने के लिए मजबूर हो जाती है ऐसी ही एक सच्ची घटना है जो मैं आज आपको सुनाने जा रहा हूँ जिसको सुनकर आपको भी होश होड़ जाएंगे तो कहानी की शिरुवात करते है 14 दून 2016 उत्तर परदेश एक जिला है एटा ये घटना वहीं की है रवी कुमार अपनी चमचमाती कार में वैट कर इटा से दिल्ली जा रहे थे तबी रास्ते में एक ट्रैफिक सिंगनल पर गारी रुख जाती है और कुछ औरतें उनकी गारी के पास भीक मांगने के लिए आ जाती है रवी बड़े ही द्यालू स्वभाव के व्यक्ति थे वे अपनी गारी का शिशा नीचा करते हैं और सभी भीक मांगने वाली औरतों को सो सो रुपीय दान में बिक्षा के रूप में देने लगते हैं पिक्षा देने के वाद वे अपनी गारी की खिड़की बंधी कर रहे थे कि एक औरत की आहवाद सुनाई देती है और वो कह रहे ही थी कि साहम मुझे तो पैसे मिले ही ने रवी कुमार अपनी गारी से बहां निकलते हैं और उस औरत के पास चले जाते हैं रवी कुमार उस औरत को देखते हैं तो उसके चेरे का रंग फीका पड़ने लगता है क्योंकि वो औरत कोई साधना लड़की नहीं बलकि रवी कुमार की ही तलाख शुदा पत्नी पाइल थी रवी कुमार अपने तलाकशुदा पत्नी को इस हालत में देखकर चौंक जाते हैं पाहिल भी अपने पती को देखकर रोने लगती है उसकी आँखों में आसु आ जाते हैं पाहिल को देखकर ही लग रहा था कि लोग वहां इखटे हो जाते ही कि आखिर मामला क्या है तो रवी कुमार खुद को समालते हुए पाहिल को अपनी गारी में बैठा कर बोलता है कि चलो पाहिल यहां से किसी पास के होटल में चलते हैं वहां बैट कर आराम से बात करेंगे और फिर वे दोनों एक होटल में जाकर बैट जाते हैं रवी कुमार पाइल के आंसू पहुँचते हुए उससे कहता है कि तुम तो बहुत अच्छी फैमिली से हो तुम्हारे माबाप तो बहुत अमीर लोग है अच्छा खासा बिजन्स है उनका नाम है रुटबा है तुम्हारे ये आलत हाके कैसे हो गई इतनी गरीबी कैसे है और तुम सिगनल पर क्यों मांग रही हो जबकि मैंने तो तुम्हें डाइवर्ट देने के बाद 10 लाक रुपी भी दिये थे इतना ज्यादा पैसा तो तुम बड़ी आराम से अपनी पूरी जिन्देगी गुजार सकती थी रवी कुमार पायल से कहता है कि तुम मुझसे अपने मामा मामी मौसा मौसी की बातों में आकर कितनी लड़ाई जगड़ा करती थी हमेश ratios मुझे तलाक लेने की बाते करती थी मैं तो फिर भी तुम्हें माफ कर देता था और तुम्हें कितना सम्झाय था मैंने की ये तुम्हारी गलत फहिमी है तुम मुझसे तलाक मत लो पर तुमने मेरी एक न सुने तुम जिद पेवाड़ी थी नहीं मुझे तो तलाक चाहिए तो चाहिए और आखिर को तुम तलाक लेकर ही मानी अब तुमने मुझे से तलाक ले ही लिया था तो ये परेशयनिया क्यों आ गई तुम्हारे साथ मुझे बताओ पाईल ये क्या हुआ क्या हुआ है तुम्हें तबी पायल रवी की बात को टालती हुए बोलती है कि तुम्हारी मा कैसे है यानि कि मेरी सासुमा कहती है उनकी तबियत का क्या हल चाल है रवी किमार बताता है कि मेरी मा पी ठीक है हर रोज बस तुम्हें ही याद करती रहती है और पूछती रहती है कि क्या मेरी बहु इस घर किया था अपनी बेहतरी के लिए किया था फिर वे पाइल से पूचता है कि पाइल तुम्हारी ये हालत आखिर कैसे हो गए तभी पाइल कहती है कि जिन्दगे ये बारे में मत पूछो तुम से डाइवर्स लेने के बाद जो दस लाक रुपीय मुझे मिले थे वो मेरी मौसा मामा मामी ने हरड़ लिये और मुझे घर से धक्का देकर बाहर निकाल दिया और ताना सुनाते हुए कहा कि चो अपने पती की नहोस्ता की वो हमारी क्या होगी उसके बाद मैं वहीं सड़क किरारे सिगनल के पास किराय के मकान में रहती हूँ और भीक मांगकर अपना पश्ता दाप कर रही हूँ पाइल रवी से कहती है कि मैं बहुत परेशान आचुकी हूँ अपने इस जिंदगी से मेरा कोई सहरा नहीं है फिर वे फफ़खखखखखख कर रोने लगती है रवी पाइल को चुपकर आते हुए बोलता है कि कोई बात नहीं जो हो गया सो हो ग पाइल रवी के पैरों में लिपड़ जाती है तवी वे पाइल को उसके कम्रे में ले जाता है और अपने काम से डिल्ली के लिए निकलने ही बाला था कि पाइल कहती ही कि अपने ख्यार रखना और कही रास्ते में क Seal में खौネस àsर जवाब देता है और फिर अपनी गारे से दिल्ली के लिए सफ़र शुरू कर देता है वे दूसरे दिल्ली से वापस आता है और सीधा पाइल के कमरे में पहुंचता है उसको पाइल वही कमरे पर ही मिल जाती है पाइल ने आज साफ सुतरे कपड़े पहन रखेते और वे खुबसुरत तो थी है पाइल को एक नजर देखते ही रवी उससे कहता है कि अब बताओ पाइल तुम मुझसे क्या चाहती हो रवी गुसे में बोलता है कि तुमने अपने रिष्टेदारों और परिवार वालों की बातों मा कर मेरी और खुद की जिन्दगी को तभा कर लिया अब और क्या चाहती हो मुझसे पाहल रोते हुए कहते है कि तुम से तलाक लेने के बाद मेरे घरवाले मेरी शादी एक अधेर वेक्ति से कराना चाहते थे एक बुड़े वेक्ति से कराना चाहते थे इसके लिए उन्होंने पाँच लाग भी उस वेक्ति से advance ले रखे थे लेकिन मैंने साफ साफ मना कर दिया कि मैं ये शादी नहीं करूंगी मेरी शादी से इंकार करने पर उन्होंने मुझे घर चे धक्का देकर बहाँ निकाल दिया मैंने कई बार तुमसे बात करने की की भी कोशिश की थी पर तुम्हारा कोई contact मेरे पास नहीं था और घरवालों ने मुझे तुमसे मिलने भी नहीं दिया जब तक मैं तुमसे मिल पाती तब तक बहुत देर हो चुकी थी तब ही रवी की नजर कमरे में एक दिवार पर पढ़ती है जहां रवी और पाहिल की शादी की एक फोटो लगी हुई थी रवी पाहिल से इस तस्वीर के बारे में पूछता है कि ये तस्वीर क्यों लगा रखी है हमारा तो तलाक हो चुका है ना अब इसकी क्या जरूरत है पाहिल अपने आंसु पहुचते हुए कहती है कि मैं रोज तुम्हें इस तस्वीर में देखती हूँ तुम्हारी पूजा करती हूँ मैंने पहले भी तुम्हें अपना पती ही माना था और आज भी मैं तुम्हें अपना पती ही मानती हूँ पायल रवी से कहती है कि अगर सुबागा भूला शाम को घर लोटाए तो उसे भूला नहीं कहते मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गए तुम जैसा पती तो सिर्फ किस्वत वालों को ही मिलता है मैंने तुमारी कदर नहीं की मुझे माफ कर दो रवी पायल की बातों को सुनता रहता है और कुछ देर बात बोलता है कि ये कपड़े मैं दिल्ली से तुमारे लिए लाया हूँ इन्हें तुम अपने पास रख लो और मुझे जाने दो मेरी माँ मेरा इंतिजार कर रही होगे अब जैसे ही रवी जाने लगता है पायल उसके पैरों में गिर जाती है उससे कहने लगती है कि मुझे भी अपने साथ ले चलो मैं तुमारे घर के किसी भी कौने में पड़ी रहूंगी तुम से उफ तक नहीं करूंगी अगर तुम मिझे यहां अकिला छोड़कर चले गए तो मैं मर जाओंगी रवी अब धीरे धीरे रवी भी एमोशनल होने लगता है और फिर वे अपने घर फूर फोन करता है और अपनी माँ से बोलता है कि माँ पायल मिल गई है यह सुनते ही रवी की माँ बहुत ज़्यादा खोश हो जाती है वो कहते है कि बेटा मेरी बहु को साथ लेकर ही आना अब जब मिल ही गई है तो कैसे भी करके उसे घर लेकर आजा मैं अपनी बहु से मिलना चाहती हो उसे फिर से अपना आना चाहती हो अब यह सुनकर पाइल के चयरे पे खुशी की लहर आ जाती है वो मन ही मन सोचने लगए कि चलो मा के दिल में तो मुझे लेकर कोई कालापन नहीं है कोई भेद माव नहीं है वो तो मुझे सुईकार करना चाही रहीं है रवी पाहिल से कहता है कि चलो कपड़े रखो और मेरे साथ चलो ये सुनकर पाहिल रवी से गले लग जाती है और रोने लगती है वो उससे कहते है कि रवी तुम इंसान नहीं बलकि मेरे लिए एक देवता का अफ्तार हो फिर रवी उसको गले लगा कर रोने लगता है वे भी अपनी भवनाओं को अब दवा नहीं पाया था वे दौनों गारी में बैटते हैं और सीधा अपने घर इटा के लिए निकल पड़ते हैं इटा पहुँचने के बाद जैसे ही पाहल गारी से उतरती है तो वो देखते हैं कि रवी की माय यानि कि उसकी सासु मा हाथ में थाल लिये खड़ी है उसके स्वागत का इंतिजर कर रही है पायल दोड़कर जाती है और अपनी सास के पैरों में गिर जाती है और इनसे लिपड़ जाती है और कहती है कि माह मुझे माफ कर दो माहर बहुत ही गमगीन हो जाता है अब पाइल और रवी फिर से अपनी शादी सुता जिन्दगी में वापस से बन जाते हैं और अपनी खुशाल नई जिन्दगी की शुरुआत करते हैं दोस्तों कहते हैं ना कि अंत भला तो सब भला तो दोस्तों, आपको कहानी कैसे लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताना रवी कुमान ने पाइल के साथ जो बात में फैसला किया क्या वे उसके हगदार थी या उसे उसकी सजा देनी चाही थे कमेंट करके जरूर बताना और दोस्तों वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्काइब जरूर कर लेना